तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल VM Classes में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आधुनिक निबंध में संकलित करुणा निबंध के बारे में, और इस निबंध के निबंधकार है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई दूसरा वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक टाइम से टाइम पहुँचते रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और इससे पहले एक बीए फर्स्ट ईयर में ये जो सिलेबस है दूसरा पार्ट है, पहला पार्ट का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, यदि आपने नहीं देखा तो देख लीजिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दूँगा। तो बिना टाइम स्किप किए हम शुरू करते हैं इस वीडियो को। Let's go. तो ये है वो आज का लेसन करुणा। जब बच्चे को समन ज्ञान कुछ कुछ होने लगता है तभी दुख के उस भेद की नींव पड़ जाती है जिसे करुणा कहते हैं। यहाँ पर करुणा की परिभाषा दी गई है कि करुणा किसे कहते हैं, ओके ना। ये पूरी लाइन जो है इसकी परिभाषा होगी। बच्चा पहले परखता है कि जैसे हम हैं वैसे ही ये और प्राणी भी है, और बिना किसी विवेचना क्रम के स्वाभाविक प्रकृति द्वारा वह अपने अनुभवों का आरोप दूसरे प्राणियों पर करता है। अक्सर ऐसे होता है। फिर कार्य कारण संबंध से अभ्यस्त होने पर दूसरों के दुख के कारण या कार्य को देखकर उनके दुख का अनुमान करता है और स्वयं एक प्रकार का दुख अनुभव करता है। प्रायः देखा जाता है कि जब माँ झूठ मूठ ऊ ऊ करके रोने लगती है तब कोई कोई बच्चे भी रो पड़ते हैं। इसी प्रकार जब उसके किसी भी भाई या बहन को कोई मारने उठता है तब वे कुछ चंचल हो उठते हैं। ऐसे ही होता है जब कोई हमारे किसी प्रिय को धमकाता डराता है तो हम उस पर गुस्सा करते हैं। क्यों क्यों करते हैं? क्योंकि यही तो करुणा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी यही कहना चाहते हैं। कुल मिला के इसी निबंध का तात्पर्य है कि करुणा कहते किसे हैं, ठीक है ना। दुख की श्रम में प्रकृति के विचार से करुणा का उल्टा क्रोध है। क्रोध जिसके प्रति उत्पन्न होता है उसकी हानि की चेष्टा की जाती है, ठीक है ना। करुणा जिसके प्रति हम करते हैं कि जिस पर करुणा करते हैं उसका लाभ मानते हैं कि इस पर करुणा करेगा इसका मतलब इस पर दया कर रहा है। और जिसके ऊपर क्रोध उत्पन्न होता है ना तो उसकी हानि की चेष्टा होती है कि उस पर गुस्सा निकालेगा, गाली, क्रोध कुछ भी हो सकता है। ये क्रोध का मनोविकार है।
करुणा जिसके प्रति उत्पन्न होती है उसकी भलाई का उद्योग किया जाता है। किसी पर प्रसन्न होकर भी लोग उसकी भलाई करते हैं। इसी प्रकार पात्र की भलाई की उत्तेजना दुख और आनंद दोनों की श्रेणियों में रखी गई है। आनंद की श्रेणी में ऐसा कोई शुद्ध मनोविकार नहीं है जो पात्र की हानि की उत्तेजना करे, पर दुख की श्रेणी में ऐसा मनोविकार है जो पात्र की भलाई की उत्तेजना करता है। लोभ से लोभ से जिसे मैंने आनंद की श्रेणी में रखा गया है, चाहे कभी कभी और व्यक्तियों या वस्तुओं की हानि पहुँच जाए, जिसे जिस व्यक्ति या वस्तु का लाभ हो, लोभ होगा, उसकी हानि वह कभी नहीं करेगा। लोभी महमूद ने सोमनाथ को तोड़ा। लोभी महमूद ने सोमनाथ को तोड़ा, पर भीतर से जो जवाहरात निकले उनको खूब संभाल कर रखा। नूरजहां के रूप में लोभी जहांगीर ने शेर अफगन को मरवाया, पर नूरजहां को बड़े चैन से रखा। ये क्या थी? करुणा थी। ऊपर कहा जा चुका है कि मनुष्य जो ही समाज में प्रवेश करता है उसके सुख और दुख का बहुत सा अंश दूसरों की क्रिया या अवस्था पर अवलंबित हो जाता है। यानी कि दूसरों की बुराई करना, भलाई करना, दया दृष्टि दिखाना, ये कुछ। और उसके मनोविकारों के प्रवाह तथा जीवन के विस्तार के लिए अधिक क्षेत्र हो जाता है। वह दूसरों के दुख से दुखी और दूसरों के सुख से सुखी होने लगता है। दूसरों के दुख से दुखी और दूसरों के सुख से सुखी। आजकल तो कोई सुखी है तो वो दुखी होगा और कोई दुखी है तो वो सुखी होगा। आजकल उल्टा होने लगा है। लेकिन ये करुणा की बात करें आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, यह देखना यह है कि दूसरों के दुख से दुखी होने का नियम जितना व्यापक है, क्या उतना ही दूसरों के सुख से सुखी होने का भी? मैं समझता हूँ नहीं। तो आचार्य रामचंद्र जी इसको नहीं मानते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, जैसा हम मानते हैं ऐसा ही है। हम अज्ञात कुलशील मनुष्य के दुख को देखकर भी दुखी होते हैं। किसी दुखी मनुष्य को सामने देख हम अपना दुखी होना तब तक के लिए बंद नहीं रखते जब तक कि यह न मालूम हो जाए कि वह कौन है, कहाँ रहता है और कैसा है। ठीक है ना। यह और बात है कि यह जानवर जानकर की जैसे पीड़ा पहुँच रही है, उसके कोई भारी अपराध या अत्याचार किया है, हमारी दया दूर या कम हो जाए। ऐसे अवसर पर हमारे दयाधन के सामने वह अपराध या अत्याचार आ जाता है और अपराधी या अत्याचारी का वर्तमान क्लेश हमारे क्रोध की तुष्टि का साधक हो जाता है। सारांश यह है कि करुणा की प्राप्ति के लिए पात्र में दुख के अतिरिक्त और किसी विशेषता की अपेक्षा नहीं है। पर आनंदित हम ऐसे ही आदमी के सुख को देखकर होते हैं जो या तो हमारा हृदय सुहृदय या संबंधी हो अथवा अत्यंत सज्जनशील वाले या चरित्रवान होने के कारण समाज का मित्र या हितकारी हो।
यूँ ही किसी अज्ञात व्यक्ति का लाभ या कल्याण सुनने से हमारे हृदय में किसी प्रकार के आनंद का उदय नहीं होता। इससे प्रकट है कि दूसरों के दुख से दुखी होने का नियम बहुत व्यापक है और दूसरों के सुख से सुखी होने का नियम उसकी अपेक्षा परिमित। इसके अतिरिक्त दूसरों के सुखी देखकर जो आनंद होता उसका न तो कोई अलग नाम रखा गया है और न उसमें वेग या प्रेरणा होती है। पर दूसरों के दुख के परिज्ञान से जो दुख होता है वह करुणा, दया आदि नामों से पुकारा जाता है और अपने कारण को दूर करने की उत्तेजना करता है। यानी दूसरों का दुख देखकर जो दुखी होता है, दया करता है उस पर, उसे तो करुणा बोलते हैं। जबकि अज्ञात व्यक्ति के दुख पर दया बराबर उत्पन्न होती है। तो जिस व्यक्ति के साथ हमारा अधिक संसर्ग होता है, जिसके गुणों से हम अच्छी तरह परिचित रहते हैं, जिसका रूप हमें भला मालूम होता है, उसके उतने ही दुख पर हमें अवश्य अधिक करुणा होगी। यानी जो आदमी भलाई का काम करता है, अच्छा है बोल चाल में, और उसको यदि कोई दुख हो जाता है तो उसके प्रति हमारी करुणा ज़्यादा उत्पन्न होगी, उसके प्रति दया अधिक उत्पन्न होगी। किसी भोली भाली सुंदरी रमणी को, किसी सचित्रा परोपकारी महात्मा को, किसी अपने भाई बंधु को दुख में देख हमें अधिक व्याकुलता होगी। करुणा की तीव्रता का सापेक्ष विधान जीवन निर्वाह की सुगमता और कार्य विभाग की पूर्णता के उद्देश्य समझना चाहिए। मनुष्य की प्रकृति में शील और सात्विकता का आदि संस्थापक यही मनोविकार है। मनुष्य की सज्जनता या दुर्जनता अन्य प्राणियों के साथ उसके संबंध या संसर्ग द्वारा ही व्यक्त होती है। यदि कोई मनुष्य जन्म से ही किसी निर्जन स्थान में अपना निर्वाह करे तो उसका कोई कर्म सज्जनता या दुर्जनता की कोटि में न आएगा। उसके सब कर्म निर्लिप्त होंगे। संसार में प्रत्येक प्राणी के जीवन का उद्देश्य दुख की निवृत्ति और सुख की प्राप्ति है। अतः सबके उद्देश्य को एक साथ जोड़ने से संसार का उद्देश्य सुख का स्थापना और दुख का निवारण हुआ। अतः जिन कर्मों से संसार के इस उद्देश्य के साधन हो वे उत्तम है। प्रत्येक प्राणी के लिए उसमें भिन्न प्राणी संसार है। जिन कर्मों से दूसरों के वास्तविक सुख का और साधन और दुख की निवृत्ति हो वे शुभ और सात्विक है तथा जिस अंतःकरण वृत्ति से इन कर्मों में प्रवृत्ति हो वह सात्विक है। कृपा या अनुग्रह से भी दूसरों के सुख की योजना की जाती है, पर एक तो कृपा अनुग्रह में आत्मभाव छिपा रहता है और उनकी प्रेरणा में पहुँचाया हुआ सुख एक प्रकार का प्रतिकार है। दूसरी बात यह है कि नवीन सुख की योजना की अपेक्षा प्राप्त दुख की निवृत्ति की आवश्यकता अत्यंत अधिक है। दूसरों के उपस्थित दुख से उत्पन्न दुख का अनुभव अपनी तीव्रता के कारण मनोविकारों की श्रेणी में माना जाता है, पर अपने भावी आचरण द्वारा दूसरों के संभाव्य दुख का ध्यान या अनुगम, जिसके द्वारा हम ऐसी बातों से बचते हैं जिनके अकारण दूसरों को दुख पहुँचे, यानी हम ऐसे बातों से बचे रहते हैं हमारी बातों से जिसके द्वारा दूसरों को दुख पहुँचे।
शील या साधारण संवृत्ति के अंतर्गत समझा जाता है। बोलचाल की भाषा में तो शील शब्द से चित्त की कोमलता या मुरव्वत का ही भाव समझा जाता है। जैसे उनकी आंखों में शील नहीं है, शील तोड़ना अच्छा नहीं, दूसरों का दुख दूर करना, दूसरों को दुख न पहुंचाना, इन बातों का निर्वाह करने वाला नियम न पालने का दोषी हो सकता है, पर दुखशीलता या दुर्भाव का नहीं। ऐसा मनुष्य झूठ बोल सकता है, पर ऐसा नहीं जिससे किसी का कोई काम बिगड़े या जी दुखे। यदि वह किसी अवसर पर बड़ों की कोई बात न मानेगा तो इसलिए कि वह उसे ठीक नहीं जचती या उसके अनुकूल चलने में असमर्थ है, इसीलिए नहीं कि बड़ों का अकारण जी दुखे। यदि कोई किसी की बात नहीं मान रहा है, ठीक है ना, तो इसका कारण यह नहीं है कि वह बड़ों को बात नहीं मानता, इसलिए नहीं मानता बड़ों की बात कि वह उसके अनुकूल चलने में असमर्थ है, वह जीव दुखाने के लिए नहीं ये कर रहा, क्योंकि वह उनके बताए रास्ते पर नहीं चल सकता, क्योंकि वह असमर्थ हो किसी कारण से, इसलिए दूसरे बड़ों की बात नहीं मानता, इस इसलिए बड़ों की बात नहीं मानता, ठीक है ना। और इसलिए नहीं मानता वह कि दूसरों का दुख दुखे, बड़ों का दुख दुखे, प्राण दुखे, ठीक है ना। मेरे विचार में तो सदा सत्य बोलना, बड़ों का कहना मानना ये नियम के अंतर्गत है, शील या सद्भाव के अंतर्गत नहीं। झूठ बोलने से बहुधा बड़े बड़े अनर्थ हो जाते हैं, ठीक है ना। एक झूठ को छुपा छुपाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं, और आजकल तो हज़ार भी बोलने पड़ते हैं, सही है ना। इसी से उनका अभ्यास रोकने के लिए नियम कर दिया गया कि किसी अवस्था में झूठ बोलना ही न जाए, पर मनोरंजन, खुशामद और शिष्टाचार आदि के बहाने संसार में बहुत सा झूठ बोला जाता है जिस पर कोई समाज कुपित नहीं होता। अर्थात हम मजाक, हंसी मजाक में अन्य तरह से झूठ बोलते हैं तो उसको हमारे कानून में कोई सज़ा नहीं है, कोई कानून अपराध नहीं है झूठ बोलना। किसी किसी अवस्था में तो धर्म ग्रंथों में झूठ बोलने की इजाज़त तक दे दी गई है, यानी कुछ मतलब ग्रंथों में तो झूठ बोलने की इजाज़त दी कि झूठ भी बोलो, यदि गला कट रहा है और झूठ ना बोलो, यदि आप झूठ बोलने से आपके प्राण बच जाए तो झूठ बोलो, ये कहा गया है। विशेषतः जब इस भंग द्वारा अंतःकरण की किसी उच्च और उदार वृत्ति का साधन होता हो, यदि किसी के झूठ बोलने से कोई निपराध और निस्सहाय व्यक्ति अनुचित दंड से बच जाए, ये कहा गया है ना, तो ऐसा झूठ बोलना बुरा नहीं बतलाया गया है, क्योंकि नियमशील संस्कृति का साधक है, समक्षक नहीं। मनोवेग वर्जित सदाचार दंग दम्भ या झूठी कवायद है। मनुष्य के अंतःकरण में सात्विकता की ज्योति जगाने वाली यही करुणा है। इसी से जैन और बौद्ध धर्म में इस, इसको बड़ी प्रधानता दी गई है और गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी कहा है, उप उपकार सरिस न बलाए पर पीड़ा सम नहीं अर्धामन ईड। यह बात इस तरह निर्वाद है कि श्रद्धा विषय किसी न किसी रूप में सात्विकशील होता है, अतः करुणा और सात्विकता का संबंध इस बात से कोई भी सिद्ध होता है कि किसी पशु को दूसरे पर करुणा करते देख तीसरे को करुणा करने वाले पर श्रद्धा उत्पन्न होती है। यदि कोई किसी पर दया कर रहा है तो तीसरा आदमी जो देख रहा है तो उसके मन में भी करुणा के प्रति मन जागृत उठेगा है, ठीक है ना। किसी प्राणी में और किसी मनोवेग को देख श्रद्धा नहीं उत्पन्न होती। किसी को क्रोध, भय, आश्चर्य, घृणा, आनंद आदि करते देख लोग उस पर श्रद्धा नहीं कर बैठते। क्रिया में तत्पर करने वाले प्राणियों की आदि अंतःकरण वृत्ति मन का मनोवेग है। अतः इन मनोवेगों में जो श्रद्धा का विषय हो वही सात्विकता का आदि संस्थापक ठहरा। दूसरी बात यह भी ध्यान देने है कि मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं, बुद्धि नहीं। बुद्धि दो वस्तुओं के रूपों को अलग अलग दिखला देगी। यह मनुष्य के मन के वेग या प्रवृत्ति पर है कि वह उसमें से किसी एक को चुनकर कार्य में प्रवृत्त हो। यदि विचार कर देखा जाए तो स्मृति, अनुमान, बुद्धि आदि अंतःकरण की सारी वृत्तियाँ केवल मनोवेगों की सहायक है।